हेलो दोस्तों स्वागत थे आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है फेक्ट बात चलिए वीडियो सुरू करते हैं एक इंट्रो के बाद फेक्ट नमबर टेन आप अक्सर सुने होंगे कि सोनी की सुधता को केरेट में मापा जाता है जैसे की 24 केरेट का सोना है या फिर कुछ और पर दोस्तों सोना 10, 12, 14, 18, 22 और 24 केरेट का भी होता है 24 केरेट का सोना सुध सोना है पर 22, 18, 14 ये सब जो सोने होते हैं इसमें सुधता की कमी होती है पैक्ट नमबर नाइन दोस्तो सोना इतना मुलायम होता है कि हम इसे हाँ से भी मोड सकते हैं एक तोला दस करम सोने से एक बाल जितनी मोटाई की 5400 फेट मतलब 1.6 किलो मीटर लंबी तार बनाई जा सकती है ये इतना मुलायम होता है दोस्तो आज तक जितना सोना निकाला गया है उसका लगभग आधा सिर्फ एक जगह से निकाला गया है वो जगह का नाम है विट वाटर स्ट्रेंड जो ये साउथ अपरिका में है पैक्ट नमबर सेवेट दोस्तों फ्रांस में हुई एक मेडिकल स्टडी से यह बात साविक हुई है कि गट्विया रोप के उपचार में सोना बहुत ही प्रभावी होता है यह स्टडी बारवी सताबदी में की गई थी पैक्ट नमबर सिक्स दोस्तों मेडिकल लाइन में डर को अलग अलग नामों से जाना जाता है जैसे कि किसी वेक्ति को अगर पानी से डर लगता है तो उस डर को हाइड्रोफोबिया कहते हैं वैसे ही दुनिया में कुछ ऐसे लोग भी हैं जिन्हें कोल्ड से डर लगता है मतल 0.2 मिलिगराम सोना होता है इसमें से ज्यादा तर हमारे खुन में होता है पतलब जो सरी में सोना पाय जाते हैं वो ज्यादा तर हमारे खुनों में मौजूर होता है फैक्ट नमबर 4 अंतरीच यात्रियों का हेलमेट बनाने में गोल्ड का इस्तमाल होता है गोल्ड सूर से आने वाले खतरनाक किर्णों को रिफ्लेक्ट कर देता है और हेलमेट के अंदर ठंडा रखने में मदद करता है फैक्ट नमबर 3 दुनिया में सबसे अधिक सोना रखने वाला देश सन्युक्त राज अमेरिका है जहां जितना स्क्रीन पर आप नमबर देख रहे हैं इतना टंड सोना है अमेरिका के पास फैक्ट नमबर 2 दोस्तो यदि इंजेक्शन के द्वारा सोने को बोडी में डाल दिया जाए तो यह कैंसर से लड़ने में मदद करता है और जोड़ों को भी मजबूत बनाता है यह 10 लोगों में से 7 अधियों पर काम करता है पैक्ट नमबर 1 को जानने से पहले अगर आप मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किये है तो प्लिस कर ले दोस्तो आप सोने के टुकरे को काफी देखे ही होंगे और सोना चाहां से निकाला जाता है वहाँ विछड़़़़़़ टुकरों में ही मिलता है पर दोस्तो अब तक का सबसे बड़ा सोने का टुकरा पांच परवरी 1869 को अस्ट्रेलिया में मिला था यह लगभग 79 किलो का सुद सोने का टुकरा है और यह जमीन से केवर दो इंच नीचे मिला था और इस सोने के टुकरे का नाम है वेलकम अस्ट्रेंजर प्रुकराइस